नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. विधानसभा में नियुक्तियों का प्रकरण हम सबके सामने है। विशेषज्ञ समिति ने तमाम दस्तावेजों को खंगालना शुरू कर दिया है, लेकिन एक और महत्वपूर्ण बात सामने आ रही है। जिन नियुक्तियों की बात हो रही है, जिन लोगों को 2021 दिसंबर नवंबर में नियुक्तियां दी गई, उन लोगों का वेतन कहीं ना कहीं अटका हुआ था। ऐसा बताया जाता है कि वेतन दिए जाने को लेकर एक बड़ा झोल था, क्योंकि वित्त विभाग इस पूरे प्रकरण पर अपनी सहमति नहीं दे रहा था। लेकिन बावजूद इसके जब नई सरकार का गठन हुआ तो किस तरीके से वेतन नवनियुक्त कर्मचारियों का निकाला गया, ये अपने आप में एक बड़ा प्रश्न है, सवालों के घेरे में है। किन लोगों ने उस फाइल को मंजूरी दिलाई, ये भी एक बड़ा सवाल है। हो सकता है विशेषज्ञ समिति के सामने ये प्रकरण भी आए और आने वाले समय पर वो इस बारे में भी गंभीरता के साथ देखे कि जो नवनियुक्त कर्मचारी विधानसभा में एडजस्ट किए गए थे, उनके अपॉइंटमेंट में तो झोल है ही, उनको वेतन किस तरीके से दिया गया है, ये अपने आप में एक बड़ा प्रकरण हो सकता है। खबर यह भी है कि वित्त विभाग के कई वरिष्ठ अधिकारियों ने इस पर अपनी असहमति जताई थी, लेकिन सरकार दोबारा से आने के बाद वित्त विभाग ने इस फाइल को मंजूरी प्रदान की है। साथियों, देखना होगा आने वाले समय में किस तरीके की और गड़बड़ियां सामने आती हैं, पकड़ में आती हैं, गड़बड़ियां किसने की, इसका खुलासा भी जल्दी हो ही जाएगा। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए। नमस्कार।